नमस्कार, स्वागत है आपका National India News में और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं विपिन कुमार भारतीय जी। इनके बारे में बता दूं, ये सोशल एक्टिविस्ट हैं और सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर ये काम करते रहते हैं समाज को मजबूत करने के लिए, जागरूक करने के लिए। और ये जानना भी ज़रूरी है कि जो इनका बैकग्राउंड बेसिकली ये saharnpur से है और saharnpur का जब नाम आता है तो bheem army और जो बहुजन स्पेस के जो संगठन है वो याद आ जाते हैं। मैं उन्हीं के बारे में आपसे चर्चा करना चाहूँगा, जिस तरीके की जो बहुजन राजनीति चल रही है और BSP सुप्रीमो मायावती के दूसरी तरफ जो संगठन इकट्ठा हो रहे हैं, हालांकि वो BSP को मजबूत करने के लिए वो अपनी बात रखते हैं, लेकिन जिस तरीके से BSP का मानना है कि जैसे अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की मायावती जी ने और उन सारे जो संगठन है उनको एक तरीके से उनका बहिष्कार किया कि ये हमसे कोई ताल्लुक नहीं है, तो आपको क्या लगता है कि वहाँ पर जो संगठन है उनका क्या मानना है, आप बेहतर जानते होंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद और nin की पूरी टीम को साधुवाद कि आप लोग बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। पुनः मैं यही कहूँगा, जैसे आपने पूछा भी कि बहुजन मूवमेंट saharnpur के एरिया के आसपास कैसा चल रहा है, तो जहाँ तक मैं करीब से वहाँ जानता हूँ कि वहाँ के युवाओं में एक एक अलग तरह की एक एक चाह है, एक परिवर्तन की तरफ वो युवा देख रहा है। जितने भी एक सैकड़ों सालों की जो एक व्यवस्था रही उसको एक एक चुनौती के तौर पर वो चाहता है कि हम ये व्यवस्था बदल जाए, उसके लिए वो वो काफ़ी बेचैन है। तो उसी उसी बेचैनी के परिणाम स्वरूप, उसी चाह के परिणाम स्वरूप ये जो संगठन वहाँ पर एक निकला bhim army, वो वो उसी उस सोच को लेकर उन्होंने वो अपना मूवमेंट स्टार्ट किया। तो एज एक सामाजिक संगठन के तौर पर तो मैं चाहूँगा कि समाज के हर एक वर्ग में, हर एक जगह पर इस तरह के मूवमेंट निकलें, युवा साथ में आए, सामने आए, युवा सामाजिक मुद्दों पर बात करें और देश के विकास में युवा डायरेक्टली योगदान करें। लेकिन जहाँ तक पॉलिटिकल मूवमेंट की बात है तो इसमें ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है उन लोगों को अभी, क्योंकि एक राजनीतिक जो एक आंदोलन चलता है, राजनीतिक सोच जो होती है वो बहुत परिपक्वता की इसमें ज़रूरत पड़ती है। तो मेरा तो ये सारे युवाओं से यही मानना है कि आप समाज के भले के लिए काम करते रहिए और आप लोग अगर समाज को दिशा देने का काम करेंगे सभी लोग आपका सपोर्ट में खड़े हो जाएंगे। लेकिन जहाँ तक राजनीतिक मुद्दों की बात है तो इसके लिए बड़ी अंडरस्टैंडिंग की ज़रूरत है। और जितने भी अगर बहु बहुजन पॉलिटिक्स की मैं बात करूँ, मैं किसी पार्टी वर्क को तो मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन बहुजन पॉलिटिक्स की अगर बात करें तो उसका ऑब्जेक्टिव अल्टीमेटली इस पूरे वर्ग को इसके अधिकार दिलाने का है। तो जी,
इस मूवमेंट की अगर मैं बात करूं, स्पेशली bhim army का जो संगठन है और chandra shekhar जी इसको चलाते हैं, कमांड देते हैं, तो जिस तरीके का माहौल रहा है saharnpur या उस क्षेत्र में, और हिंसा के बाद से ये और ज़्यादा मेन स्ट्रीम मीडिया में आ गया है, लाइट आ गया है, लाइट में हो गया है ये सारा केस, तो क्या आपको लगता है कि इससे कितनी जागरूकता लोगों में आई है या संगठन के लोग कितने मजबूत हुए हैं, धरातल पे जो चीज़ें हैं वो उतर रही हैं?
जी, देखिए, जैसे मूवमेंट आया हुआ और हिंसा हुई, वो बहुत ही मैं खुद इसकी आलोचना करूँगा, हमारे देश में ऐसा नहीं होना चाहिए था। मैं हमेशा अक्सर बोलता हूँ कि संवादहीनता के कारण ये सारी बातें होती है। दो अलग अलग समुदाय अलग अलग जगह अलग अलग सोच रहे हैं, आपस में वो संवाद नहीं करते, इस कारण वो गड़बड़ हुई और वो बहुत ही निंदनीय है। रही बात जागृति की, कि जागृति इस मूवमेंट से भी पहले से है। जागृति काफ़ी समय से चल रही है, जब मान्यवर कांशीराम साहब और उस समय बामसेफ ने जो मूवमेंट स्टार्ट किया और उससे पहले बाबा साहब जो नींव रख के चले गए, तो बेचैनी तो बहुत पहले से समाज के अंदर है। अब युवा उसको, युवा को एक एक रास्ता ज़रूर चाहिए था, तो रास्ते नहीं मिलते तो युवा किसी भी डायरेक्शन में फिर मूव कर जाता है। तो इस जहाँ तक खास तौर पे ये जो इंसिडेंट हुए, इसके बाद भी युवा में बेचैनी और बढ़ी हुई है और सेंसिटाइजेशन ग्राउंड के लेवल पे हुआ है। बट उन सभी से भी मेरा यही कहना है कि आप सभी लोग समाज के जो मुद्दों को लेके चलें। समाज के मुद्दे वही हैं कि शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार और देश के संसाधनों में अधिकार चाहिए सभी को, और वही हमें काम करना है, क्योंकि हमारा सबका मकसद देश को विकसित करना है, आपस में संवाद बढ़ाना है। ये ये मेरा ये कहना है कि संवाद बढ़ाना।
रा, राजनीतिक तौर पर आ, किस तरफ जाते हैं, क्या सोच रखते हैं, कौन सा आपको पार्टी का अपना लीडर, जैसे कि BSP है, अभी मुझे कभी मिसअंडरस्टैंडिंग लगती है देखते हुए भाई, अगर न्यू खबरों के मुताबिक चलें या जो चीज़ें आती हैं निकल करके समाज के मुताबिक, आपको क्या लगता है उस क्षेत्र से?
देखिए, जहाँ तक एक पब्लिकली अपनी ओपिनियन रखने की बात है तो मैं पब्लिकली तो नहीं बता सकता कि कौन सी पार्टी को हमें जाना चाहिए, कौन सी नहीं जाना चाहिए, लेकिन इन सभी लोगों से मेरा ये ज़रूर कहना है और मैं ये पकड़ भी पा रहा हूँ कि कहीं ना कहीं एक राजनीतिक तौर पर वो केंद्रीकरण के तरफ तो उनकी सोच है कि एक एक ऐसा एक लीडरशिप निकल के आए जो यस जो बात रख सके, जो सबको साथ लेके चले, क्योंकि अलग-अलग अगर विघटन होगा तो इसका इसका नुकसान पूरे समाज को होगा और राजनीतिक तौर पर सफल नहीं हो सकते फिर लोग।
लीडर होना चाहिए जो अपनी बात रख सके। हाँ। अच्छा, एक आखिरी क्वेश्चन मैं ये जानना चाहूँगा, जितने संगठन अभी वो वजूद में आए हैं, चाहे वो दिल्ली एनसीआर से ले हो या हमारे आसपास के क्षेत्रों में, तो क्या आपको लगता है कि बहुजन समाज के जो संगठन अलग-अलग बन रहे हैं वो हमें संगठित कर रहे हैं या कहो कि विचारधारा में वो डिवाइड हो रहे हैं?
जी जी, बहुत अच्छा आपने जेन्युइन सवाल पूछा है। देखिए, सामाजिक तौर पर तो मैं खुद चाहता हूँ समाज के हर एक वर्ग में अलग-अलग आप नाम से आ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, सोशल अवेयरनेस के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग हज़ार संगठन बना के कर सकते हैं। लेकिन अगर राजनीति की बात करेंगे तो सभी को एक साथ आने की ज़रूरत है। और जो आपने सवाल पूछा कि क्या हमें एक कर रहे हैं, सामाजिक तौर पर वो कर सकते हैं, लेकिन पॉलिटिकली कन्फ्यूजन की स्थिति पैदा होती है इससे और जनता इससे भ्रमित होती है। तो पॉलिटिकली वो एक तरीके से सुसाइडल के तौर पर मैं कहूँगा आत्मघाती है, अलग-अलग मूवमेंट को अलग-अलग तरीके से लेके चलना। पॉलिटिकली सभी को एक आना पड़ेगा तब फ़ायदा होगा। सामाजिक तौर पर आप एक छत में आए या फिर इंटरलिंक हो जाएं, सामाजिक जागरूकता कहीं से भी कर सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, बट पॉलिटिकली नुकसान है।
चूँकि आप एक्टिविस्ट हैं और अच्छी बुरी चीज़ों को बेहतर तरीके से जानते हैं, तो मैं एक घटना का हवाला देते हुए मैं ये जानने की कोशिश करता हूँ। जैसे 2 अप्रैल के बाद देश भर में बड़ा व्यापी आंदोलन हुआ 2 अप्रैल को, और उसके बाद से जो जागरूकता और जो भी लोगों में उत्सुकता अपने समाज के प्रति, अपने हक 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 अधिकारों के प्रति जो जागरूकता आई है, उससे आपको क्या लगता है कि 2019 की राजनीति पे इसका कितना प्रभाव पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, या समाज बढ़ रहा है, क्या मतलब आपके पर्सपेक्टिव से क्या देखते हैं?
देखिए 2019 में जो पीड़ित वर्ग है पूरा S C S T O B C minority, मुझे लगता है कि पहले से ज़्यादा संजीदा होकर वोट करेगा वो, क्योंकि वो इतने सालों से ठगा जा चुका है और उसकी, उसका अनुभव भी बढ़ता जा रहा है। दो अप्रैल का जो मूवमेंट हुआ पूरे देश के अंदर, वहाँ से एकता का भी एक, एक तरीके से अनूठा उदाहरण पेश किया उन्होंने। तो 2019 में ये पूरा समुदाय बहुत सोच समझ के वोट करने वाला है, उसको अपना अच्छा बुरा दिख रहा है और ये उनको ऐसा लगता है कि उनके लिए भी एक तरीके से एक वर्चस्व वाला मैटर है कि अगर 19 में कुछ नहीं किया तो फिर गड़बड़ हो सकता है। ऐसा मतलब मैं, मुझे जो कॉमन जनता से सुनने को मिला है तो मुझे ऐसा लगता है बड़ी समझदारी से वोट करने वाला है, और अगर ये समझदारी से वोट करेगा तो ये देश हित में है, क्योंकि देश हित में फिर वही बोलता हूँ कि सारे वर्गों की भागीदारी सुनिश्चित।
देश हित में होना तो बहुत ज़रूरी है और लोग देश हित में चले तो अच्छी बात है, लेकिन क्या ये जो संगठन, जो समूह एकजुट हो रहा है 2019 के लिए, ये एनडीए के लिए खतरा है या यूपीए के लिए खतरा है या किसके लिए फ़ायदा है?
मुझे ऐसा लगता है कि ये जो पूरे इकट्ठा हो रहा है ये अपनी आवाज़ के लिए हो रहे हैं, ये खुद के अधिकारों के लिए हो रहे हैं। किसके लिए खतरा है किसके लिए खतरा नहीं है, पॉलिटिकल मैटर है, इसको तो 19 में ही पता लगेगा कि क्या होने वाला है। लेकिन अगर वो अपने अधिकार के लिए करेगा तो ज़रूर जो अधिकार देना नहीं चाहते उनके लिए तो खतरा है। जी।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे सामाजिक कार्यकर्ता विपिन जी जो अपनी बात रख रहे थे और बताने की ये कोशिश कर रहे थे कि समाज जो है वो एकजुट कितना हो रहा है और 2 अप्रैल के बाद से और जितने संगठन बने हैं जो वजूद में आए हैं वो अपनी बात किस तरीके से कर रहे हैं। आप देख रहे थे National India News. शुक्रिया।
अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और ताज़ा अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।